कंटेंट अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साइड में देखो बेल का आइकन है ना, उस पर क्लिक करके ऑल को क्लिक कर देना ताकि मेरे नोटिफिकेशंस वीडियोस के आपको मिलते रहे। और इंस्टाग्राम पे भी आ सकते हो, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, आके पूछ लो इंस्टाग्राम पे, सबको आंसर्स मिलते हैं, आपको भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों कैसे हैं आप, मैं हूं Vivek Singh और दोस्तों TECHNO VEXER के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। Vivo की सबसे ज्यादा फेवरेट या मैं कहूंगा सबसे ज्यादा फेमस सीरीज लॉन्च होने वाली है फर्स्ट वीक ऑफ जैन में। बात कर रहे हैं हम Vivo के we series की। अब Vivo V twenty one के बाद डायरेक्ट V twenty three लेकर आए हैं एंड इसमें दो फोन्स होने वाले हैं क्योंकि सीरीज कहा गया है, तो एक V twenty three होगा और एक V twenty three Pro होगा। ऑफलाइन सीरीज के किंग्स कह सकते हो इन्हें, क्योंकि Vivo और ओप्पो जब टॉप पे थे ना तो यही we series वाले फोन थे जो उसको टॉप पर रखे हुए थे, मतलब ये सबसे बड़े मार्केट लीडर्स थे उस टाइम पे। अभी भी सबसे ज्यादा बिकते हैं ऑफलाइन सीरीज में, सबसे ज्यादा बिकने वाले स्मार्टफोन्स में अगर आप देखोगे तो we series के फोन सबसे ऊपर में ही आते हैं। उन्हीं में अगला सीरीज आने वाला है V twenty three launch होने वाला है ये फिफ्थ ऑफ जैन को फ्लिपकार्ट पे और Vivo के वेबसाइट पे, दोनों जगह। Vivo के वेबसाइट पे तो टाइमर डाल दिया है और फ्लिपकार्ट पे इसका लैंडिंग पेज आ गया है, जाके आप चेक कर सकते हो। दो फोन्स होने वाले हैं, क्या चीजें होने वाली हैं, धमाकेदार होने वाला है इस बार लिटरली ये स्मार्टफोन। प्राइस थोड़ी ज्यादा होगी मैं पहले ही बता दूं, लेकिन स्टिल आपको जो चीजें मिलने वाली है बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो पहली बार होंगी, सबके ऊपर डिस्कस करेंगे। पसंद आए लाइक कमेंट शेयर कर देना, नहीं पसंद आए डिसलाइक कर देना, मुझे बता देना क्यों पसंद आया। बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके डिस्प्ले और डिजाइन की। डिस्प्ले डिजाइन की बात करें तो Vivo V twenty three जो है इसमें आपको six point four four inch का एमोलेड का पैनल मिलेगा, नाइंटी हर्ट्ज का। सामने बड़ा सा नॉच होगा क्योंकि उसमें आपको ड्यूअल कैमरा मिलने वाला है। रियर साइड पे फ्लैश मेटल डिजाइन होगा एंड Vivo की ब्रांडिंग होगी। अलग अलग कलर्स रहेंगे, गोल्ड वाला और ग्रे वाला। इसके बाद अगर आप जाओगे V twenty three Pro में तो वहां पे आपको थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले मिलेगा six point five six inch का, वो भी एमोलेड का होगा, नाइंटी हर्ट्ज वाला ही होगा। वहां पे भी नॉच आपको देखने को मिलेगा सेल्फी कैमरा के लिए। एंड सबसे बड़ी बात होगी कि V twenty three Pro है, इसमें दो फीचर्स तगड़े मिलने वाले हैं। सबसे पहला डिस्प्ले में आपको कर्व्ड डिस्प्ले मिलेगा, थ्री डी कर्व्ड डिस्प्ले, जो कि बड़ी बात है। Then इसके बाद इसमें एक और नया फीचर आने वाला है कलर चेंजिंग वाला, जो इसके पहले अभी तक इंडिया में किसी स्मार्टफोन आया नहीं है। वैसे कलर्स दो ही आने वाले हैं, गोल्ड और ग्रे, लेकिन अगर आप उसको सनलाइट में लेके जाते हो तो वो रिफ्लेक्ट होकर डिफरेंट कलर्स आपको दिखाएंगे, जो कि एक अच्छी चीज है, नया फीचर है जिसका मुझे लगता है कि स्वागत करना चाहिए। देखते हैं क्या होता है, क्या लेकर आते हैं, वो तो आपको फिफ्थ ऑफ जैन को पता चलेगा। Then इसके बाद बाकी सारी चीजों की बात करोगे तो रियर साइड पे ट्रिपल कैमरा है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। देखने में स्मार्टफोन काफी प्रीमियम लगते हैं, लिटरली काफी प्रीमियम लगते हैं। चलो इसके बाद डिस्प्ले डिजाइन के बाद अब बात करते हैं चिपसेट्स की। तो दोनों में V twenty three में आपको डायमेंसिटी इलेवन हंड्रेड का और V twenty three Pro में डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड के चिपसेट्स मिलेंगे। अच्छी चीज है, दोनों फाइव जी चिपसेट है, स्कोर काफी तगड़े दे देते हैं। ऑक्टा कोर के चिपसेट है, दोनों फाइव एन एम पे बेस्ड है, तो बैटरी एफिशिएंसी भी आपको तगड़ी मिल जाती है। एंड स्कोर समझ लो आपको पांच लाख से सात लाख के आसपास दोनों में आ जाता है, उसी के आसपास। चलिए इसके बाद एंड्रॉइड इलेवन के ऊपर आएंगे, जो कि फन टच ओएस के ऊपर होगा, तो ब्लूटूथ थोड़े से रहेंगे, डिलीट कर पाओगे, लेकिन चलो अच्छी चीज है। फन टच ओएस इतना भी बुरा नहीं है, जहां तक मैं एक्सपीरियंस के बारे में जानता हूँ ना, बहुत सारे लोग बात करते हैं, इतना भी बुरा नहीं है, काफी अच्छी चीजें भी हो उसमें, फीचर रिच भी है, एटलीस्ट बहुत सारे यू आई जो है उनसे तो बेटर ही है। चलिए इसके बाद बात करोगे कैमरा की, तो कैमरा यहाँ पे तगड़े दिए गए हैं। कैमरा की बात करोगे तो दोनों में V twenty three में बात करोगे तो सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा है। V twenty three Pro की बात करोगे तो वन जीरो एट मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा है, अल्ट्रा वाइड और उसके साथ साथ एक एक्स्ट्रा सेंसर दिया हुआ है। रियर साइड से फोर के कर पाओगे। फ्रंट में आते हैं तो दोनों में तगड़े दिए हैं, फोर्टी फोर और फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर्स हैं और आठ आठ मेगापिक्सल के अल्ट्रा वाइड सेंसर दोनों में दिए गए हैं। एंड इस बार अगर आपको तगड़ा सेल्फी कैमरा व्लॉगिंग के लिए इन सब चीजों के लिए चाहिए तो आप इन दोनों का वेट कर सकते हो, बहुत अच्छे कैमरा सेल्फी वाले होने वाले हैं। चलिए बैटरी की बात करोगे तो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड और four thousand three hundred M H की बैटरी है दोनों में, मतलब ज्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंसेस है। एंड इसके साथ साथ दोनों में आपको फोर्टी फोर वैट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिलेगा और टाइप सी के पोर्ट के साथ, यानी एक डिसेंट सी बैटरी, तगड़ा फास्ट चार्जर और टाइप सी का पोर्ट, तीनों चीजें मिल जाएंगी। अब स्मार्टफोन को स्लीक रखना है इसलिए बैटरी थोड़ी कम दी गई है। वैसे we series वाले लुक पे ज्यादा ध्यान देते हैं इसलिए बैटरी अक्सर कम देते हैं आपको। चलिए कोई बात नहीं, इसके बाद बात करते हैं सेंसर्स की। सेंसर्स की बात करोगे तो सारे सेंसर्स मिल जाएंगे, सिर्फ three point five M M jack को छोड़कर, ठीक है, बाकी सारे सेंसर्स आ जाएंगे। सेंसर्स में कोई कमी नहीं रखी गई है। Under display fingerprint scanner, face unlock, accelerometer, ambient light sensor, gyroscope, proximity sensor सब मिल जाएगा। स्लॉट नहीं रहेगा, एक्सपांड नहीं कर पाओगे, बट वेरिएंट जो है आपको वो आठ जी बी और बारह जी बी रैम वाले मिलने वाले हैं, जो कि मेरे हिसाब से अच्छी चीज है, इनफ दे देंगे। स्टोरेज भी आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी से स्टार्ट होगा, तो उससे कम नहीं रहेगा। तो मुझे यहाँ तक कि एक्सपांड करने की जरूरत भी पड़ेगी। Let's see देखते हैं क्या लेकर आते हैं। इसके साथ L P D D R four X का रैम होगा और U F S three point one का स्टोरेज का सपोर्ट होगा। तो ये सारी चीजें आपको मिल जानी है। प्राइसिंग, ये सबसे बड़ी पॉइंट है, लोग पूछते हैं कितनी प्राइसिंग में आएगा। V twenty three जो है ये कहा जा रहा है तीस से पैंतीस हजार के बीच में होगा and V twenty three Pro जो है इसकी प्राइस आपको फोर्टी थाउजेंड के आसपास की प्राइस तक मिल सकती है देखने के लिए। Let's see देखते हैं किस प्राइस पे लेके आते हैं, जैसे आएगा वैसे और भी चीजें बता दूंगा। पांच तारीख को लॉन्च हो रहा है, वेट करोगे नहीं इसका जरूर कमेंट सेक्शन में बताना। एंड कैसे लगे स्मार्टफोन अगर इस फीचर के साथ आपको मिल जाता है इन प्राइसिंग पे तो जरूर बता देना। एंड साइड में देखो वेक्टर में जिसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इंस्टाग्राम पे आ जाओ, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कुछ भी पूछना है आ जाओ इंस्टाग्राम पे, सबको आंसर्स मिलते हैं, आपको मिल जाएंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।